आज की वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे sanskrit sudha bhaag 3, अमृता पब्लिकेशन का छठा पाठ, jayatu bharatam. आप देखेंगे कि जयतु में लोट लकार का प्रयोग हुआ है, यानी भारत की जय हो। इस पाठ में हम लोग ज्ञान विज्ञान प्रगति संबंधी स्वदेश विषयक नाट्यम लोट लकार बोध उपपद अलम, यानी कि ज्ञान विज्ञान से संबंधित अपने देश के विषय में एक नाटक हम लोग पढ़ेंगे जो कई पात्र मिलकर के इसका अभिनय कर रहे हैं। और इस पाठ में हम लोग लोट लकार का प्रयोग करें सीखेंगे और उपपद अलम का। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना पाठ। एकतः चत्वारः छात्राः jayatu bharatam jayatu bharatam इति उद्घोषयन्तः प्रविशन्ति। एकतः यानी एक ओर से चार छात्र jayatu bharatam jayatu bharatam, भारत की जय हो भारत की जय हो इति उद्घोषयन्तः ऐसी घोषणा करते हुए प्रवेश करते हैं। पुनः फिर अन्यतः दूसरी ओर से दो छात्रों प्रविशतः, दो छात्र प्रवेश करते हैं। चत्वारः छात्रः jayatu bharatam jayatu bharatam, चार छात्र बोलते हैं भारत की जय हो भारत की जय हो। तयो प्रथमः, उन दोनों में से प्रथम प्रतिपक्ष बोलता है सवेगम, तेजी से आते हुए, किम रे बराका, क्यों रे बेचारा, यानी उसको तुच्छ करते हुए, डिमोलाइज करते हुए, क्यों रे बेचारे, कथम युवम jayatu bharatam jayatu bharatam, तुम लोग क्यों भारत की जय हो भारत भारत की जय हो इति घो घोष्यथ, ऐसी घोषणा कर रहे हो। चत्वारः सामूहिक रूपेण, चारों जो हैं वो सामूहिक रूप से बोलते हैं कथम कथम, क्यों क्यों। द्वितीय प्रतिपक्ष, दूसरा प्रतिपक्ष जो है वो बोलता है वैज्ञानिक विकासस्य समक्षम भारतस्य का स्थिति वर्तते किं भवन्तौ न जानन्ति। वैज्ञानिक विकास के सामने भारत की क्या स्थिति है, क्या आप नहीं जानते। अस्य सभ्यता बहु प्राचीना किंतु वयं तु आधुनिका, इसकी सभ्यता बहुत ही पुरानी है किंतु हम लोग तो आधुनिक हैं यानी नए हैं।
प्रथम पक्ष यानी पहला पक्ष बोलता है, वैज्ञानिक विकासस्य वैज्ञानिक विकास क्षेत्रे भारते कार्यं न जातम। वैज्ञानिक विकास के क्षेत्र में भारत का कार्य नहीं हुआ इति न, ऐसा नहीं है। चिकित्सा क्षेत्रे, चिकित्सा के क्षेत्र में चरक सुश्रुतात्रेय प्रभृ प्रभृतीनां नामानि गणिते खगोले च आर्यभट्ट ब्रह्मगुप्त भास्कराचार्य प्रभृतीनां नामानि को न जानन्ति। तो यहाँ पे कहा जाता है कि चिकित्सा के क्षेत्र में चरक, सुश्रुत और आत्रेय ये तीन चिकित्सा शास्त्र के जनक हैं। इनके नाम गणित के क्षेत्र में गणित और खगोल, गणित और खगोल के क्षेत्र में आर्यभट्ट और ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य, ये तीनों के नाम आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य आदि नामानि को न जानाति, आदि नामों को कौन नहीं जानता है। कहने का मतलब ये है कि भारत की सभ्यता प्राचीन है, फिर भी वहाँ पे वैज्ञानिक विकास हुए हैं प्राचीन काल में। चिकित्सा के क्षेत्र में चरक, सुश्रुत और आत्रेय और गणित तथा खगोल के क्षेत्र में आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य आदि जो हैं नाम प्रसिद्ध है। आज भी इन चिकित्सक चिकित्सक वेताओं के द्वारा आप देखते हैं कि बहुत सारी औषधियों का हम लोग आयुर्वेद में इस्तेमाल करते हैं, उसके जनक यही हैं। प्रथम प्रति, पहला प्रतिपक्ष बोलता है यानी विरोधी दल बोलता है, प्राचीन गौरव गानम कुर्वन्तु भवन्तः, आप लोग प्राचीन गौरव का गान करते हैं। जानन्तु, जानते हैं, यत तादृशी स्थिति कि वैसी स्थिति अधुनातने भारते नास्ति, आधुनिक भारत की नहीं है। द्वितीय पक्ष, दूसरा पक्ष बोलता है, श्री होमी जहांगीर भाभा, जगदीश चंद्र बसु, सुधाकर द्विवेदी, शिवकर बापू जीतलपदी, सी वी रमन प्रभृत्या अस्माकं वैज्ञानिक समुन्नते निदर्शन भूता सन्ति। ये बोलता है कि वैज्ञानिक क्षेत्र में भी हमारा भारत जो है अग्रगण्य है। श्री होमी जहांगीर भाभा, जगदीश चंद्र बसु, सुधाकर द्विवेदी, शिवकर बापू जीतलपदी, सी वी रमन आदि हमारी वैज्ञानिक उन्नति की निदर्शनभूता आदर्श हैं।
प्रत्यग्रतया नवीनतम यानी वर्तमान में, है ना, सुविख्यात राष्ट्रपति चरः, विख्यात रा, पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम महोदयः, अब्दुल कलाम महोदय, एते तु प्राचीना न सन्ति, ये तो प्राचीन नहीं हैं। एतै विज्ञानस्य विविधेषु क्षेत्रेषु पृथक् पृथक् अति महत्वपूर्णं कार्यं कृतम् इति संपूर्ण विश्वं जानाति। इन्होंने विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग अत्यंत ही महत्वपूर्ण कार्य किया, ऐसा संपूर्ण विश्व जानता है। कथम युवम न जानीथ, क्या तुम लोग नहीं जानते हो? क्यों तुम लोग नहीं जानते हो? तृतीय पक्ष, तीसरा पक्ष, किम न जानाति सांप्रति कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्षेत्रे भारतम जगद्गुरु इव विराजति। क्या नहीं जानते वर्तमान में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में भारत जगतगुरु इव, जगतगुरु के जैसा विराजमान है। भारत मातु सत्पुत्र है, भारत माता के सत्पुत्र अस्य विज्ञानस्य विस्तार विस्तारः संपूर्ण जगति विधीयमानः अस्ति। भारत माता के सच्चे सपूतों ने, होनहार सपूतों ने इस ज्ञान का विस्तार संपूर्ण जगत में विधीयमाना अस्ति, संपूर्ण जगत में इसका, इस ज्ञान का प्रसार किया है। चतुर्थ पक्ष, चौथा पक्ष, अस्माकम इनसेट श्रृंखला, हमारी संचार उपग्रह, संचार उपग्रह यानी जिसके माध्यम से हम लोग एक जगह से दूसरी जगह वार्ता, दूर संचार है ना, तो इनसेट श्रृंखला अग्नि त्रिशूल त्रिशूलादि प्रक्षेप्यम भारत शक्तये प्रत्यायकम अस्ति। हमारी सं, हमारे संचार उपग्रह अग्नि त्रिशूल आदि मिसाइल्स प्रक्षेप्य मिसाइल्स भारतीय शक्ति, भारत की शक्ति का प्रतीक, प्रत्यकम प्रतीक है। किम पोखरण परमाणु परीक्षणं विस्मरन्ति भवन्तः? क्या पोखरण का परमाणु परीक्षण आप लोग भूल रहे हैं? येन निसंशयः परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रेषु भारतेन महनीय स्थानम अधिगतम। इसके द्वारा निसंशय निसंकोच ही परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों में भारत को महनीय ऊंचा स्थान प्राप्त हुआ।
अलम अलम, बस बस, नष्ट मोह, हमारा अंधकार जो है वो नष्ट हुआ, अज्ञानता जो है नष्ट हुई, स्मृति लब्ध हुआ, याद हुआ, त्वत् कृपया, तुम्हारी कृपा से, च भरा भ्रातरम, है ना। तो अलम अलम, बस बस, हमारा अंधकार जो था, अज्ञानता रूपी अंधकार जो था वो समाप्त हुआ, नष्ट हुआ, स्मृति लब्ध हुआ। और त्वत् कृपया च भ्रातरम, तुम्हारी कृपा से भाई हमें याद आया। पूर्वम आवाभ्याम यत् किमपि उक्तम, पहले हम दोनों के द्वारा, है ना, पहले हम दोनों ने जो कुछ कहा, तत् अस्माकम, वह हमारी अज्ञान भी विजिभितम एव आसीत्, वह हमारी अज्ञानता थी। अधुना महत्वम ज्ञातम आगच्छन्तु भ्रातर, अब महत्व ज्ञात हुआ। एकीभूय सर्वे वयं भारतीय संस्कृति समृद्धये प्रयत्नं कुर्याम। अब हम लोग आपस में एक होकर के भारत भारत की संस्कृति के विकास के लिए, समृद्ध विकास के लिए प्रयत्न करेंगे, है ना। Jayatu Bharatam Jayatu Bharatam, भारत की जय हो, भारत की जय हो। इस प्रकार से इस पाठ में हम लोगों ने अपने देश के प्रगति के बारे में ज्ञान, चिकित्सा, विज्ञान, मिसाइल्स और ये दूरभाष आदि के क्षेत्र में जो हमारी हमारे देश में प्रगति हुई है उसके बारे में पढ़ा। अब छात्रों से मेरा अनुरोध है कि आप इस पाठ के शब्दार्थ को अवश्य याद कर लेंगे, इस पाठ के शब्दार्थ को याद कर लेंगे। अब हम लोग चलते हैं इस पाठ के अभ्यास की ओर। एक वाक्येन उत्तरम लिखत, एक वाक्य में उत्तर लिखना है। एकतः कति छात्राः प्रविशन्ति, एक ओर से कितने छात्र प्रवेश करते हैं। तो कति, प्रश्न है कति, प्रश्नवाचक शब्द है कति, तो एकतः चत्वारः छात्राः प्रविशन्ति। आप कति के जगह पे चत्वारः का प्रयोग करेंगे, एकतः चत्वारः छात्राः प्रविशन्ति, आपका उत्तर हो जाएगा। एकस्मिन् क्षेत्रे चरक सुश्रुता अत्रे प्रभृतयः सन्ति। किस क्षेत्र में चरक, सुश्रुत और अत्रे आदि हैं? तो कस्मिन, किस क्षेत्र में? तो चिकित्सा क्षेत्र, चिकित्सा क्षेत्रे चरक सुश्रुत सुश्रुत आत्रेय प्रभृतयः सन्ति।
के अस्माकं वैज्ञानिक समुन्नति निदर्शन भूता सन्ति। कौन सब हमारी वैज्ञानिक उन्नति के आदर्श हैं? तो के के जगह हम लोग कहेंगे होमी जहांगीर भाभा, जगदीश चंद्र बसु, सुधाकर द्विवेदी अस्माकं वैज्ञानिक समुन्नतये निदर्शन भूताः सन्ति। आपका उत्तर हो जाएगा। कस्मिन् क्षेत्रे भारतम जगद्गुरु इव विराजते। किस क्षेत्र में भारत जगत गुरु की तरह विराजमान है? तो कस्मिन की जगह हम लोग करेंगे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्षेत्रे भारतम जगद्गुरुरिव विराजते। भारत शक्ति प्रत्यायकम किम अस्ति? भारत की शक्ति का प्रतीक क्या है? तो भारत शक्ति प्रत्यायकम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्षेत्रे इनसेट अग्नि त्रिशूल है ना, यहाँ पे हो जाएगा अस्ति के जगह संति, क्योंकि भारत की शक्ति का प्रतीक जो है इन सभी चीज़ों का विकास है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में, इनसेट यानी दूर संचार उपग्रह के क्षेत्र में और अग्नि और त्रिशूल आदि मिसाइल्स के क्षेत्र में ये भारत की शक्ति का प्रतीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू में हम लोगों को आपस में मिलान करना है। अधोलिखित परस्परम मेलनम कुरुत। jayatu bharatam सभ्यता प्राचीना चिकित्सा क्षेत्रे चरकः अधुनातने भारते स्मृति लब्ध्वा। क्वेश्चन नंबर थ्री में हम लोगों को क्या करना है कि पाठ के अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। कथम युवम इति उद्घोष्यत है ना, तो यहाँ पे होगा कि jayatu bharatam jayatu bharatam. क्यों तुम लोग ऐसी उद्घोषणा करते हो, कैसी? तो jayatu bharatam jayatu bharatam. अस्य सभ्यता, इसकी सभ्यता प्राचीना किंतु वयम तु आधुनिका। ख गणित ग में है गणिते खगोले च, गणित और खगोल के क्षेत्र में आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य नामानि को न जानाति, नामों को कौन नहीं जानता है। प्रत्यग्रतया सुविख्यात राष्ट्रपति चरः, नवीनतम सुविख्यात पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम महोदया। नष्टो मोह, हमारा अज्ञानता रूपी मोह जो है वो नष्ट हुआ, स्मृति लब्ध हुआ, याद हुआ, याद आया। त्वत् कृपया च भ्रात्रम, और भाई तुम्हारी कृपा से।
तत् अस्माकम अज्ञान विजिभितः, तत् अस्माकम अज्ञान विजिभितः। तो इस तरह से हम लोग रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, पुरुष और वचन बताना है। पुरुष और वचन लिखें। जयतु, जयतु प्रथम पुरुष और एक वचन है लोट लकार का। उद्घोषयत मध्यम पुरुष बहुवचन है। वर्तते, वर्तते प्रथम पुरुष एक वचन है, ये आत्मनेपद धातु का है। जानाति, जानन्ति प्रथम पुरुष बहुवचन है। आसीत प्रथम पुरुष एक वचन है, ये लंग लकार का है। विभक्ति वचनम च लिखत, विभक्ति और वचन लिखना है। खगोली, अब आप देख रहे हैं कि खगोली में सप्तमी विभक्ति और एक वचन है, ये अकारांत पुल्लिंग शब्द है खगोल। प्राचीना, प्राचीना प्रथमा विभक्ति एक वचन है और ये स्त्रीलिंग शब्द है लता की तरह। विज्ञानस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन है। विविधेषु सप्तमी विभक्ति बहुवचन है। भ्रातरः ये ऋकारांत शब्द रूप है, प्रथमा विभक्ति बहुवचन है। अगला प्रश्न है, आपको उदाहरण के अनुसार लिखना है। उद्घोषयन्तः, उत उद्घोषयन्तः प्र विश, विशन्ति, प्रविशन्ति, विकासः, विकासः, आगच्छतु, आगच्छतु, समृद्धये, समृद्धये, प्रति अग्रतया, प्रत्याग्रतया। यहाँ पे ये देखेंगे कि ये उपसर्ग है क्योंकि शब्द के पहले जुड़ा है, तो ये क्या हुआ, उपसर्ग है। शब्द के पहले जुड़ के आ, शब्द के अर्थ को परिवर्तित करता है। तो इस तरह से हम लोगों ने इस पाठ को पूरा किया। मुझे उम्मीद है कि मेरा ये प्रयास आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। अगर आपको मेरा ये प्रयास पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा ताकि जब मैं अगला वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक शीघ्र पहुंचे और इसे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करिएगा। धन्यवाद।